ये यूएस के इंटरनल मामला है और यूएस के सिस्टम, उनके कोर्ट्स, उनके गवर्नमेंट्स वो तय करेंगे कि इलेक्शन कैसे किया जाएगा, काउंटिंग कब ख़त्म होगा और कौन जीतेगा। अब जो लग रहा है अभी बैलेंस में है, तो उनके इंटरनल मामला पर मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगा। लेकिन दूसरे और तीसरे मुद्दे ये हैं कि जैसे कि चार साल पहले हुआ था, इस बार भी ज़्यादातर जो ओपिनियन पोल्स थे वो बता रहे थे कि बहुत बड़ा गैप था, एक वन साइडेड लैंडस्लाइड होगा और वहाँ बदलाव आएगा सरकार में, वो बिल्कुल गलत निकला। और ये क्यों गलत निकला, ये एक महत्वपूर्ण मुद्दा है जिसको हमें सोचना चाहिए। और ये, ये तीसरे पॉइंट पर आता हूँ मैं कि मीडिया जो है ये यूएस में भी है और इंडिया में भी है। बहुत सारे मीडिया जो न्यूट्रल जर्नलिज्म करना चाहिए उसको छोड़कर एक वन साइडेड एक्टिविज्म जैसे करते हैं और वो सच्चाई ठीक से नहीं दिखाते हैं, जिसके वजह से वो जो रिपोर्ट कर रहे थे वो बिल्कुल गलत निकला। तो बार बार ऐसे गलत निकलना का मतलब होता है कि वो सच्चाई रिपोर्ट नहीं कर रहे थे, वो कुछ एजेंडा डाल रहे थे। ये नहीं होना चाहिए, ये डेमोक्रेसी में ऐसे नहीं चलना चाहिए। और हुएवर विंस, जो भी वहाँ जीते गए, हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जो प्रयास रहा है वो यूएस और इंडिया का दोस्ती जारी रहेगा। जो भी वहाँ राष्ट्रपति बने ये दोस्ती रहेगा, ये दुनिया के लिए अच्छी बात है। अमेरिका और भारत के बीच में जो दोस्ती है ये एक बहुत गहरी दोस्ती है, ये एक फंडामेंटल लेवल पे है, क्योंकि हम जो दोनों हैं ये दुनिया के सबसे दो बड़े लोकतंत्र हैं। और लोकतंत्र के जो नीति होते हैं, जो आदर्श होते हैं, जो आउटलुक एटीट्यूड होते हैं, उसमें एक कॉमनैलिटी होता है। इसी इसलिए केवल अमेरिका के साथ नहीं, मोदी जी के नेतृत्व में भारत अन्य लोकतंत्र के साथ भी, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया, जैसे कि जापान, इनके साथ भी दोस्ती हमने बढ़ाई है। तो जो भी वहाँ पावर में आए, कुछ माइनर डिफरेंसेस हो सकते हैं उनके पॉलिसीज़ में, और मेरे ख्याल में इंडिया और अमेरिका के दोस्ती और जो fundamental strategic interests, shared interests, these are very strong, ये जारी रहेंगे।
सर, एक मुद्दा Arnab Goswami, रिपब्लिक TV, उनकी जिस तरह से गिरफ्तारी हुई, अर्नब ने आरोप लगाया है कि उनके साथ मारपीट की गई, फिजिकली असॉल्ट किया गया, घर के जो दूसरे मेंबर्स थे उनके साथ भी मारपीट की गई है, ये आरोप भी लगाए हैं अर्नब ने। आपका क्या कहना है सर इस मुंबई पुलिस की जो कार्रवाई रही है?
आज सुबह उठते ही मैंने ये देखा और इस पर मैंने मेरा मत रखा सोशल मीडिया पर। ये आश्चर्य की बात, ये बहुत गंभीर बात है। जिस तरह के से छः बजे सुबह पुलिस एक एनकाउंटर स्पेशलिस्ट को लेकर, ए के फोर्टी सेवन लेकर जाके मैन हैंडल करके Arnab Goswami को अरेस्ट किया, उनको बच्चों को भी शायद धक्का वक्का मारा, ये बिल्कुल सही नहीं है, ये बहुत गलत है। ये मुझे मुझे याद दिलाता है इमरजेंसी के समय ऐसे होता था। आप आप सुने होंगे इमरजेंसी में मिडनाइट नॉक कहा जाता था, इसको आप सुबह का छः बजे का नॉक कह सकते हैं। ऐसे नहीं चलना चाहिए। जैसे कि वो बता रहे थे रिपब्लिक TV के जो रिप्रेजेंटेटिव कि उनको जितने बार समन्स दिया गया वो गए हैं पुलिस स्टेशन को, वो उनके वहाँ राय रखे हैं। तो ऐसा कोई ऐसा ज़रूरी नहीं था कि फिजिकली उनको मैन हैंडल करके लेने के लिए। ये स्पष्ट पता चलता है कि वहाँ जो सरकार में है और उनके सरकार के चलाने के जो उनके टॉप बॉसेज हैं सरकार के बाहर, उनका इमरजेंसी जैसा माइंडसेट है और ये बिल्कुल गलत चीज़ है। देखो, कोई भी कानून से ऊपर नहीं है, लेकिन कानून का भी कोई तरीका होता है। आप उनको कोर्ट पे ले जाइए, आप उनके खिलाफ प्रोसिक्यूशन करिए, लेकिन ऐसा फिजिकली ये करना, मैन हैंडल करना बिल्कुल सही नहीं है।
सर, आप जो कह रहे हैं वही बात अनिल देशमुख ने, कानून से ऊपर कोई नहीं है और मुंबई पुलिस जो है या महाराष्ट्र पुलिस कानून के हिसाब से ही काम करती है।
आपको लगता है ये कानून के हिसाब से काम करते हैं? आप अगर पूछें पब्लिक को, मुझे लगता है कि ऑलमोस्ट एवरीबडी, सब सब आपको कहेंगे कि ये कानून के हिसाब नहीं हो रहा है, क्योंकि कानून के हिसाब होने से उनको नोटिस दिया जाना चाहिए, उनको उनको बयान लेना चाहिए, उनको कोर्ट को लेना चाहिए। ऐसे physically man handle A K forty seven ज़रूरत थी Arnab Goswami को अरेस्ट करने के लिए? ऐसे इस तरह का बिहेवियर ज़रूरत थी? ये बिल्कुल नहीं। और ये भी उनको याद रखना चाहिए कि जो वो प्रदेश के सरकार में है वो भी कानून से ऊपर नहीं है, और उनके जो बॉसेज हैं दिल्ली में बैठे हैं वो भी कानून से ऊपर नहीं है। और कानून कैसा इम्प्लीमेंट किया जाता है इस पे हमारे नॉर्म्स है, ऐसा नहीं होना चाहिए।